डीर सब्सक्राइबरीज वेल कम टूद ड़िग जो हम आँच формate यहारा pasando Shh करेंगे ब्रोट वो सारी worship दि इस ने करेंगे जो walern कोशन हैं धर यहां अब इसक्ति करेंगे अगर सब्सक्राइब करेंगे आप यह वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक अंटाइम पोजर मैंने इस वीडियो की पीडियाप फाइल इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दी है तो आप जाके आप पीडियाप फाइल भी डाउनलोड कर लीजिए नहीं तो आप हमारा टेली ग्राम ग्रूप भी सरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है तो एक कौन सा अंग प्रभावित होता है फेपड़ा जो फेपड़ा है जो अपने लंग्स है वो कोरोना वायरस से प्रभावित होते हैं आपको याद रखना है मोश्ट इंपोर्टन कोश्चन है कि कोरोना वाइरस से मानो सरी का कौन सांग प्रभावित होता है तो वो है फेपड़ा क्लियर चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन पे नेक्स्ट कोश्चन है कोरोना वाइरस का नाम किस भास्या से उत्पन्न हुआ है तो ये कौन सी भाशाशास उत्पण्ना हुआ है? तो ये उत्पण्नु है Latin भाशास से कौन सी लैंग्वेज से जो लैंटिन लैंग्वेज है वास से coronavirus का नाम उत्पण्ना हुआ है चलते हैं Next question पर Next question है कूरोना वाइरस से अंतर राष्ट्रे आपात्काल की घो सब्सक्राइब कीशना की। बीजS अंतर राष्ट्रे आपात्काल की घोसना की है। नेक्स्ट कोस्टन देख ले थे, नेक्स्ट कोस्टन है, कोरोना वाइरस को आधिकारिक नाम क्या दिया है, तो क्या नाम दिया है, COVID-19, अब यहाँ पे टर्म है, COVID-19, तो इसका मतलब आपको पता होना चाहिए, CO, आपको यहाँ पे दिख रहा है, CO, CO का मतलब क्या होता है, कोरोना, VI का वाइरस और D का डिसिज, क्या होता है, CO का, कोरोना, VI का वाइरस और D का डिसिज, और यहाँ पे जो लास्ट में आपको 19 दिख रहा है, इसका मतलब क्या होता है, 2019, क्योंकि बेसिकलि इसका जो पता है 2019 में चला इसलिए इसको ये नाम दिया है कौनसा COVID-19 ने कोरोना वाइरस डिसीस 19 आपको ये याद रखना है clear चलते है नेक्स्ट कोश्चन पे तो नेक्स्ट कोश्चन है कोरोना वाइरस के चलते भारत के किस राज्य ने आपातकाल की घोशना की है तो ये कोनसे राज्य ने की है ये की है केरल ने कौनसा राज्य केरल ये भारत का इसा पहला राज्य है केरल जहाँ पे कोरोना वाइरस के चलते केरल ने आपातकाल की घोशना की है clear चलते है नेक्स्ट कोश्चन पे नेक्स्ट कोश्चन है कोरोना वाइरस को महामारी घोशित करने वाला भारत का पहला राज़े कोंग ऐसे तो एक और सा यह हारियाना जो भारत का जो पहला राज़्य है जिसने कोरोना वाइरसки चलते महामाकी घोशना की है तो वह कोंगा है अधिकूशन पे तो आज का हमणारा निक्स्ट कुस्ट्ट नेक्शन में कोरोना वाइरस्अ प्रभावी प्रभावित देशों को बारा मिलियन डॉलर देने की घोशना की है तो एक इसने की है विश्व बैंक ने जो वर्ल बैंक है उसने कोरोना वाइरस के चलते जो जितने भी जो प्रभावित है उनको बारा मिलियन डॉलर की का जो धनराशे वो देने की घोशना की है किसने वर्ल यह कि है अपने देश भारत ने किसने कि है भारत ने कोरोना वाइरस से निपटने है तो एक टास्क फोर्स का गटन किया है क्लियर चलते हैं निक्स्ट कोष्टन पे तो निक्स्ट कोष्टन है किसने कोरोना वाइरस से निपतने ही तू जो वर्ल्डव एक खोन है उसने दब्लो एचो के से एक्शन प्लैन लौँच किया है, और क्िस राज्य ने कोवा पंजाब नामक एक मोबाईल अप लॉंच किया है तो है किस बादने से को पंजाब नामक यह मुबाइल आप लॉंच किया यह पेका पटाःताओ अब है कि chess को नहीं न ऐτα was कि सहर में कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मोते हुई है तो कौन से सहर में लोंबार्डी में कौन से सहर में लोंबार्डी और यह कहा का सहर है इटली का जो लोंबार्डी सहर है वहाँ पे चीन के चीन का जो वहां सहर है ना उससे भी ज़्यादा वहाँ पे मोते हुई है क् नेक्स्ट कोसन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोसने कोरोना वाइरस के बारे में जानकारी देने ही, तो इंस्टाग्राम ने कौन सा फीचर लॉंच किया है, तो कौन सा फीचर लॉंच किया है, इंस्टाग्राम फीड, कौन सा फीचर लॉंच किया है, इंस्टाग्राम फीड, ज बना है तो एक कुन सा देश बना है इटली जो कुरोना वायरस है उससे क्या हुआ सबसे ज़्यादा जो मोहते हुए इटली में इसका तो सबसे पहले पता कहां पे लगा चाइना का जो वहां पे तो इसका पता लगा लेकिन सबसे ज़्यादा मोहते कहां पे हुई है इटली मे मैं यह आपको बार-बार बोल रहा हूँ कि आप इसका फर्स्ट बार देख लिजे क्योंकि उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी जह मैं और उस वीडियो की लिंक में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा क्लियर चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन पर नेक् समर्पित पहला अस्तपाल भारत में कहां पर खोला है तो यह खोला है मुंबई में वहां पर पहला हॉस्पिटल खोला गया एक लियर चलते हैं निक्स्ट कोश्चन पर निक्स्ट कोश्चन है सरकार ने आवस्ट्यक वस्तू अधिनियम के तहट 200 ml सैनिटाइजर की कीमत कित कितना किया 100 उर्पे ऐसा क्यों किया है क्योंकि आपको पता है अभी कोरोना वायरस के चलते लॉग्डाउन वगरा भी चल रहा है तो वह क्या होता था जो बहुत से मेडिकल वाले वह अंसंट रेट पर नहीं क्या बेश देते थे अगर 100 उर्पे कीमत है तो उसको 1500 में 120 में इसा बेश से थे इसलिए क्या किया है जो गॉवर्मेंट है उसने आवश्यक वस्तू अधिनेम के तैट 200 मेल की जो सैनिटाइजर है उसकी कीमत कितने रुपे फिक्स किये 100 रुपे फिक्स किये यह आपरीकी गायक है और सेक्सो फून वादक है जिनका कुविट-19 के कारण 80 वर्स के आयू में निधन हुआ है क्लियर नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं अमेरिका ने कोरोना वाइरस से आपातकाल राहत पैकेज के लिए कितनी धनराशी को मंजूरी दी है तो कितनी परिस्तित्यों सहीत कोविट-19 को कवर करने वाले कॉंप्लेमेंटरी बीमा योजना को लॉंच की है तो कुन सी कॉंप्लेमेंटरी बीमा योजना है किसके साथ मिलकर यह लॉंच की है भारती एक्सा जनरल इंसुरंस कुन सी भारती एक्सा जनरल इंसुरंस क्लियर हाली में किस भारतिय फुटबॉलर को फीपा के कोविड-19 के खिलाब चलाए जाने वाले अभ्यान के लिए चुना गया है तो किसे चुना गया है सुनिल छेत्री को जो भारतिय फुटबॉलर है सुनिल छेत्री उनको फीपा के कोविड-19 के खिलाब चलाए जाने वाले अभ् सीर, यानि इंडियन मेडिकल काऊंसिल और रुप्रिसल द्वारा घटी प्रामरी स्टेज में अगर कोई भी मरिज है तो उसको ये रेकुमेंट बगरा भी कि collaborative भी चाहरे quickly तो मेडिकल में गए और खुश से खरिद के लाए और खाली है नहीं ऐसा नहीं आपको जब तक डाकुमेंट जो डॉक्टर है वो आपको रेकुमेंट नहीं करता तब तक आपको इस दवा का सेवन नहीं करना है इसका नाम आपको याद रखना है क्लियर चलते हैं निक्स्ट कोश्चन पर तो निक्स्ट कोश्चन है कोविड नैंटीन के वज़ा से टोक्यो ओलंपिक कितने वर्सों के लिए स्थगित किया गया है तो कितने वर्सों के लिए एक वर्स के लिए स्थगित किया है जो कोरोना वाइरस है उसके वाज़ा से जो ट 1.5 million dollar का कितना 1.5 million dollar का योगदान दिया है किसने बांगलादेश ने आपको यह याद रखना है clear चलते है next question पे next question है किस राज्जी की सरकार ने नमस्ते और चौह हैंड से एक अभियान शुरू किया है तो एक कुन से राज्जी की सरकार है करनाटक जो करनाटक गवर्मेंट है उसने क्या किया है नमस्ते और हैंड से अभियान शुरू किया है clear next question देख लेते है next question है कुविड-19 की वज़ा से देश के वित्य बाजारों को बंद करने वाला पहला देश कोन सा बना है तो ये कोन बना है फिलिपिन्स कोन बना है फिलिपिन्स जो फिलिपिन देश है वो कुविड-19 की वज़ा से देश के वित्य बाजारों को बंद करने वाला पहला देश बना है तो किस संस्तान ने कि is IIT दिल्ली ने जो इडिली संस्तान के जो विख गहने के जो साइन्टिस्त है उन्होंने क्या किया कोरोना वाइरस डिस डायंटिन की जाच करने के लिए प्रोप्री डिटेक्षन ऐसे नामक तकनिक विक्सित की है क्लिएर निक्ष्ट कोसन देख लेते हैं निक्स्ट कोसन है के इंद्रसरकार ने हाली में किस सोशल मेडिया प्लेटफॉम पर माई जी ओवी कोरोना हिल्पडिक्स की सुरुवात की है तो एक कुन सी सोशल मेड जो वाट्सअप है वहाँ पर केंद्रा सरकार ने हाली में माई जी ओवी कोरोना हिल्प डिक struct की सुरवात की है खंदि dimension निक्स्ट कुश्चन पर निक्स्ट को सिन्ट क्सन है Log down से प्रयबाबित होने वाले जितने भी जो प्रावासी है FELIPE है और जो गरीब है उनके लिए clear Next question देख लेते है nat prayer question है प्रदान के लिए नरेंदर मोदी ने पूरे देश में कितने दिनों के लिए lockdown की घोशना की है तो कितने दिनों के लिए को 21 दिनकोती का लाप नियांप करता हूं घर से बार मत निखले कोई अभी तक यह जो कोरोणा वायरस है यह लाई लज भीमारे इसके उपर कोई भी दवा वगरा वैक्सिन वगरा अभी तक विक्सित नहीं है पूरे वर्ड की जितने भी जो सैंटिस है वो इसके वैक्सिन निकालने में लगे हुए है salvage कि लिए चलते हैं next question पर next question है किस दिन पूरे भारत में जन्ता कर्फियों लगाया गिया किस दिन लगा गया 22 मार्च को पूरे भारत में जन्ता कर्फियों लगाया गया ? किस सग्यूध की वज़ Guid गित किया गया है क्लियर चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन पे तो आज देखते हैं नेक्स्ट कोश्चन क्या बना है तो आज का हमारा नेक्स्ट कोश्चन है टोक्यो ओलंपीक 2020 में हिस्सा लेने से मना करने वाला पहला देश कौन सा बना है तो ये बना है कनाड़ा जो टोक्यो ओलम्पिक 2020 होने वाला था वापे जो हिस्सा लेने से मना करने वाला पहला देश कौन सा बना है कनाड़ा बना है मेक इन इंडिया के तहर्ट बनी पहली COVID-19 टेस्ट किट को किसके द्वारा मंजूरी मिली तो किसके द्वारा CDSCO द्वारा मंजूरी मिली जो मेक इन इंडिया के तहर्ट जो कोरोना वाइरस है उसके एक टेस्ट किट बनाएगी तो उसको किसके द्वारा मंजूरी मिली यह बो शक्राइब जागरुकता फैल्आनर के लिए वुवंड को औरह गर चलते हैं, निक्स्ट कोस्षन पे निक्स्ट कोस्षन Goose लाइन तो कईसर बैंक के खिलाब जागरुकता फैलाने के लिएWoर्ल हेल्थ और अर्गर्टाइजशन के साथ मिल कर काम कर ने की घोशना की है clear चलते हैं next question पर next question है किस बैंक ने कोविड-19 emergency credit line launch किया है तो किस बैंक ने इस भी है जो state bank of India है उसने कोविड-19 emergency credit line launch किया clear next question देख लेते है next next question देख लेते है किस social media site ने कोविड-19 से संबननी जानकारी के लिए coronavirus information hub launch की है तो किस ने लांच किया है WhatsApp ने जो social media platform है एक site है कुणसी WhatsApp सभी तो यूज़ करते होंगे और करते ही है उसने क्या कि कोविड-19 से संबनी जानकारी देखने के लिए coronavirus information hub launch किया clear next question देख लेते हैं next question है देश का सबसे बड़ा कोविड-19 अस्पताल कहा खोला जाएगा तो एक आपे खोला जाएगा ओड़िसा में कापे खोला जाएगा ओड़िसा में और उसकी बिकरम की शुरुआत की है clear next question देख लेते कोविड-19 की चलते कर्फियों लगाने वाला भारत का पहला राज्यक मूंसा बना तो ये बना है पंजाब पंजाब clear next question देख लेते तो देखते अज का हमारा next question क्या बना है next question है किस राज्जे ने COVID-19 के प्रसार को रोकने के लिए break the chain अभ्यान शुरू किया है तो कौनसे राज्जी के सरकार ने केरल ने चो केरल राज्जी की सरकार है उसने COVID-19 के प्रसार को रोकने के लिए break the chain अभ्यान शुरू किया है clear next question देख लेते Microsoft ने COVID-19 को ट्रैक करने के लिए कौन सी वेबसाइट लाँच किये तो कौन सी वेबसाइट bing.com slash covid कौन सी bing.com slash covid नाम से एक वेबसाइट लाँच किये आपको याद रखना है इस वेबसाइट का नाम और बहुत ही अगर आप Google पर अगरे वेबसाइट सर्च करते हो ना ता आप जान सकते हो कि रियर टाइम में को से दिसमें कितने मरीज है कोरोना वाइरस है कितने लोगों की मोहते हूँ चुकिये कितने प्रेजेंट है अभी कितने एक्टिव कैसिस है और कितने लोग रीकवर भी हूँ चु शुरू किये तो कुन सी वेबसेट गूगल डॉट कॉम स्लैस को विड नाइंटिन आपको यह भी याद रखना है यह लॉंच की है गूगल ने और इसके पहले अपन ने किसके देखे थी वह आपको पता होना चाहिए कोरोना वाइरस के बारे में जागरू करने के लिए इसके समान क्राउन के समान क्राउन याने क्यों होता है जो मुकुट जो सरपयोगरा पहनते हैं आपने तो बहुत से टीवी सेरिल में रामायन मा भारत में देखा होगा तो जो मुकुट पहनते हैं उसकी समान इसकी संरचना दिखती है माइक्रोस्कोप के द्वारा देखने पर clear चलते हैं next question पे तो next question है आज का coronavirus का नाम coronavirus कैसे पड़ा तो कोई से पड़ा crown जैसा structure होने के कारण मैंने आपको इसके पहले भी बताया था और ये सब मैंने चीज़े जो first part है इसका वहाँ पे मैंने cover की है clear चलते है next question पे next question है coronavirus के बारे में जागरू करने के लिए facebook ने कौन सा feature launch किया है तो कौन सा feature coronavirus information center कौन सा feature launch किया है facebook ने coronavirus information center नाम से feature launch किया है किसने facebook ने next question देख लेते है coronavirus की जाच के लिए कौन सी test की जाती है most important question है कौन सी test की जाती है RT-PCR कौन सी test की जाते है RT-PCR नाम की एक टेस्ट है जो कोरोना वाइरस की जाच के लिए की जाती है क्लियर नेक्स्ट कोस्टन देख लेते हैं किस देश के प्रधान मंत्री कोरोना वाइरस से संक्रमित पाए गए तो कौन से देश के ब्रेटिन जो Britain की जो प्रधान मंत्री कुन आपको कमेंट करके बताना है मैं आपको नाम भी बता देता हूँ Boris Johnson वो अभी हाली में positive पाएगे उन्हें ने खुद पुष्टी किये कि मैं corona positive हूँ क्लियर चलते हैं next question पे तो आज का हमारा next question है भारतिय उद्योग परिसंग ने किस वाइरस से निपटने के लिए पुनरवास एवं रहात कोस की स्थापना की है तो कुन से वाइरस से निपटने के लिए obviously coronavirus ही होगा COVID-19 से निपटने के लिए भारतिय उद्योग परिसंग ने ए मोजीवन कारेक्रम की शुरुवात की है I think question double हो गया होगा हाँ डबल ही हो गया इसका correct answer है Odisa जो Odisa है उसने COVID-19 महामारी की रोकताम के लिए मोजीवन कारेक्रम की शुरुवात की है clear चलते है next question पे next question है किस देश की एबोट लैब ने कोरोना वाइरस की पाच मिनिट में करने वाली एक किट लॉंच की है clear next question देख लेते हैं next question है किस सेना प्रमुक ने COVID-19 से निपटने के लिए operation नमस्ते शुरू किया है याद रखना operation नमस्ते की बात हो रहे तो एक कौन से सेना प्रमुक है मनोज मुकुन नर्वनी कौन है मनुज मुकुन नर्वानी जो अपने थल सेना प्रमुक है उन्होंने क्या किया है COVID-19 से निपटने के लिए operation नमस्ते शुरू किया है clear चलते है next question पे तो आज का हमारा next question है सिरडी साई ट्रस्ट ने महराष्ट्र मुक्यमंत्री रहात कोस में कितने करोड का दान दिया है तो कितने करोड का 51 करोड का दान दिया है next question देख लेते हैं next question ने कोविड-19 के लिए स्वव मुल्यांकन उपकरन जाज करने वाला भारत का पैला राज्य कौन सा बना है तो ये बना है गोवा कौन सा राज्य बना है जो गोवा है वो कोविड नाइटिन के लिए स्वव मुल्यांकन उपकरन लॉंच करने वाला भारत का पहला राज बना है क्लियर चलते है नेक्स्ट कोश्चन पे तो आज का हमारा नेक्स्ट कोश्चन है किस अभिनेत्री ने 21 डे फिट इंडिया मुवमेंट वेट लॉस चैलेंग शुरू किय किस अभिनेत्री ने किया सिल्पा सेटी ने आपको पता है सभी को मैंने अभी पता है और आप सभी को पता होगा कि किस दिन का इंडिया में लॉकडाउन जल रहा है कब से कब तक 25 मार्स से लेके 14 अपरेल तक तो उस दिन वह से लोग घर में रहेंगे वो बूर हो जाएंग के लिए प्रोजेक्ट इसका याद रखना प्रोजेक्ट इसका लॉंज किया है तो कौन सी जो आय एटी है वो है आय एटी गांदी नगर आप सभी को पता होना चाहिए कि गांदी नगर का आप हैं गुजरात में क्लियर चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन पे तो आज का हमारा कुस्टन है कोवेड-19 से निपटने के लिए डरोन का इस्तमाल करने वाला भारत का पहला सहर कोंसा बना है तो ये बना है इंदोर ऑर इंदोर कहा पे आता है मध्य प्रदेश में किलियर चलते हैं नेक्स्ट कोस्टन पे नेक्स्ट और अपने इस वीडियो का लास्ट कोस्टन है किस अभिनेता ने कोरोना वाइरस से निपट ने हेतू 25 करोड रुपे दान दिये तो किस ने दे अक्षै कुमार ने जो अक्षै कुमार खिलाडे उन्होंने कोरोना वाइरस से निपट ने इतने भी स्टेडी रेलेटेड मटेरियल है वाटसप हो गया फेस्बूक हो गया वहाँ आप हमारे इस वीडियो को शियर कर दीजे थैंक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो कम्प्लिट एक्जाम और वेस फित यू